हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का teaching goals के इस लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। उम्मीद है आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। सो, हरियाणा के अंदर टीजीटी और पीजीटी के अगेन कुछ वैकेंसीज हैं जो कि आई हुई है। किस सब किस सब्जेक्ट की वैकेंसी है, आपको कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है, selection process क्या रहेगा, सारी चीज़ें इस वीडियो में डिटेल में आपके साथ डिस्कस करूँगी। तो इस वीडियो में आप बने रहिए मेरे साथ। जो भी एडवर्टाइजमेंट पर जाना है और ये वैकेंसीज आपकी कौशल रोजगार निगम HKRN के तहत है। अभी हाल ही में टीजीटी की वैकेंसी जो परमानेंट वाली है वो ख़त्म हुई है और पीजीटी अगेन परमानेंट आई हुई है। तो यहाँ पर जो है पीजीटी में तो आप ऑब्वियसली बात है वहाँ पे अप्लाई करेंगे, बट यहाँ पर भी आप अप्लाई कर सकते हो। तो ये ध्यान में रखिएगा कि किस किस पोस्ट के लिए क्या है। तो सबसे पहले तो आप अपनी स्टार्ट डेट देख सकते हो और लास्ट एप्लीकेशन डेट जो आपकी रहेगी, तो एक तारीख आपकी यानी कि आज से ही आपकी यहाँ पर एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुकी है और छः तारीख आपको टोटल जो है छः दिन यहाँ पर दिए जाएंगे। और ये जो अप्लाई वाला लिंक आप देख रहे हो सभी सब्जेक्ट के लिए, तो आप आप जो भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे अप्लाई करोगे तो वो उनके सब्जेक्ट के सामने ही आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो एक से छः तारीख तक आप अप्लाई कर सकते हो। क्वालिफिकेशन दिया गया है, अपनी मैच कर लीजिएगा। पोस्ट इन डिस्ट्रिक्ट ये बता देंगे अगर कुछ होगा तो, अदरवाइज़ अगर ब्लैंक है तो फिर ब्लैंक के हिसाब से ही मतलब फिर कहीं भी हो सकता है। ठीक है, एज पर निगम वेजेस मतलब जो भी इनका निर्धारित है भाई पैसा वही आपको मिलेगा। ठीक है, तो टीजीटी म्यूज़िक में है पहली पोस्ट यहाँ पर, टीजीटी फिजिकल एजुकेशन है, टीजीटी पंजाबी है भाई, टीजीटी होम साइंस है और टीजीटी उर्दू की वैकेंसी है। इसके बाद पीजीटी ज्योग्राफी है, पीजीटी फिजिक्स की वैकेंसी है, पीजीटी इंग्लिश की वैकेंसी है, पीजीटी कंप्यूटर साइंस की वैकेंसी है, पीजीटी पंजाबी है और पीजीटी सोशोलॉजी और होम साइंस की वैकेंसीज है। पीजीटी साइकोलॉजी है, पीजीटी केमिस्ट्री है, पीजीटी उर्दू है, पीजीटी फाइन आर्ट्स है, पीजीटी म्यूज़िक है और पीजीटी फिजिकल एजुकेशन की वैकेंसीज है। तो यहीं तक ही है भाई। पहले जो इन्होंने वैकेंसीज रिलीज़ करी थी वो अभी क्लोज्ड हो चुकी है, जो कि अभी इन्होंने छः से बारह में ही फॉर्म भरवाए थे। अभी फिर से मांग रहे हैं क्योंकि स्कूलों में हालांकि परमानेंट टीचर्स जा चुके हैं बट फिर भी बहुत वैकेंसीज है, तो जिनकी ये जो भरने का काम है वो HKRN से कर रहे हैं, हरियाणा कौशल रोजगार निगम से। तो अगर आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, अगर करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। ये कुछ टीजीटी और पीजीटी की पोस्ट है यहाँ पर, जो कि आपको एटीन पोस्ट देखने को मिल रही है टीजीटी और पीजीटी। अब बात करते हैं selection process क्या रहेगा। selection process में ध्यान में रखिएगा कि आपका ना तो यहाँ पर कोई एग्ज़ाम होता है और ना ही कोई यहाँ पर इंटरव्यू होता है। ठीक है, कुछ नहीं होता है। सिर्फ जो आप अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह सबमिट करेंगे उनके बेस पर आपको मार्क्स प्रोवाइड किए जाते हैं, कुछ पॉइंट्स आपको मिलते हैं जो कि इन्होंने निर्धारित करे हुए हैं। वो पॉइंट्स भी मैं आपको अभी दिखा देती हूँ। इन पॉइंट्स के बेस पर एक लिस्ट बनाई जाती है और जो ऊपर ऊपर के बच्चे रहते हैं उनको ये मैसेज भेजते हैं कि भाई आपका सिलेक्शन हो गया है, आप यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हो। सारी चीज़ें वो बात की बात है। तो एक बारी मैं आपको दिखा देती हूँ कि कैसे कैसे इनको इनको पॉइंट्स जो है ये डिस्ट्रीब्यूट करते हैं।
तो इसमें जो है पहले तो जो एच के आर एन में सिलेक्शन होता होता था ना, वो 150 पॉइंट्स पर होता था। अभी जो है इसको घटा करके 100 कर दिया गया है, यानी कि अब जो भी आप सर्टिफिकेट सबमिट करेंगे वो सब किसका, वो सब अंडर 100 पॉइंट्स में आपकी काउंट करे जाएंगे। और ये जो deployment of contractual person policy 2022 में आई थी, जिसको बाद में इसको फिर अमेंड किया गया था 2023 में, जिसमें ये 150 पॉइंट है, इसको 100 पॉइंट्स कर दिया गया था। अब यहाँ पर जो मैक्सिमम स्कोर है वो किसी भी कैंडिडेट को कितने मिल सकते हैं वो आपको बताया गया है, साथ ही पैरामीटर बताया गया भी आप कितना इन पॉइंट्स को स्कोर कर सकते हैं। तो फैमिली इनकम की यहाँ पर बात करी जा रही है, भाई अगर जिसके जितनी कम इनकम होगी उसको तो नहीं पॉइंट्स मिलेंगे। तो मैक्सिमम पॉइंट यहाँ पर 40 है, इसके नीचे ही मिलेंगे अगर किसी की इनकम ज़्यादा है तो। तो कितनी कितनी है वो भी आपको बता देंगे। तो वो यहाँ पर चलो मैं साथ के साथ ही बता देती हूँ। वैसे मैंने इसके ऊपर एक वीडियो ऑलरेडी बनाई हुई है, अगर आप डिटेल में जाना चाहते हो तो आप वहाँ पे जा सकते हो। आपको यहाँ पर जो है एक लिंक मिल रहा होगा, इस पर आप क्लिक कर सकते हो। तो एनुअल फैमिली इनकम की बात करी जा रही है, अगर किसी की एनुअल फैमिली इनकम एक लाख रुपए है तो उसको मैक्सिमम पॉइंट फोर्टी मिलेंगे। एक लाख से एक अस्सी है तो उसको तीस पॉइंट मिलेंगे। एक अस्सी से तीन लाख है तो उसको बीस पॉइंट और तीन से छः लाख है तो उसको सिर्फ दस पॉइंट यहाँ पर मिलेंगे। कहने की बात है जो मतलब कमज़ोर तबके के लोग आते हैं ना, मतलब उनके लिए बनाया गया है ये, ठीक है, एच के आर एन की उनको भाई नौकरी मिल सके। उसके बाद एज की बात करी गई है, तो एज में पहले इसमें मैक्सिमम फिफ्टीन पॉइंट्स होते थे, अब इसमें टेन पॉइंट्स कर दिए गए हैं। अब ये एज के अंदर टेन पॉइंट्स भी कैसे बांटे गए हैं, अगर आपकी उम्र चौबीस से छत्तीस साल है तो आपको मैक्सिमम दस नंबर मिलेंगे, और अगर आपकी उम्र छत्तीस से बयालीस साल है जो कि मैक्सिमम है तो इसमें फाइव पॉइंट्स आपको मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद स्किल क्वालिफिकेशन है, अगर आपकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन के अलावा कोई भी अगर स्किल क्वालिफिकेशन है, कोई भी कौशल का सर्टिफिकेट है तो आपको पाँच नंबर यहाँ पर मिलेंगे। एडिशनल क्वालिफिकेशन है आ, कोई भी मतलब आपकी बेसिक क्वालिफिकेशन से अगर आप टीजीटी में अप्लाई करें तो अगर आपके पास पीजीटी है तो आपको यहाँ पर फाइव मार्क्स मिलेंगे। पीजीटी है, आपने एम फिल नेट वगैरह का रखा है, डॉक्टरेट हो आप, तो उसके पाँच मार्क्स आपको मिलेंगे। सोशो इकोनॉमिक के टेन मार्क्स यहाँ पर ऐड करे गए हैं। और सीईटी को अभी छोड़ दो क्योंकि टीचिंग की है तो ऑब्वियस सी बात है एच टेट के नंबर यहाँ पर आप काउंट कर लो। एच टेट है तो आपके पास टेन पॉइंट्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। ईज ऑफ डिप्लॉयमेंट है, मतलब जहाँ से आप बिलोंग करते हो वहाँ पर ही अगर कोई खाली पोस्ट है तो फिर आपको टेन पॉइंट्स देखने को मिलेंगे। प्री स्टेट गवर्नमेंट एक्सपीरियंस है आपका किसी भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में तो आपको दस नंबर देखने को मिलेंगे। ऐसे आपके टोटल हंड्रेड पॉइंट्स में से आपका सिलेक्शन करा जाएगा और जो भी ऊपर ऊपर के बच्चे होंगे उनको वहाँ पर सेलेक्ट कर दिया जाएगा। इन पॉइंट्स को अगर आप डिटेल में डिस्कस करना चाहते हो तो जो लिंक मैंने आपको बताया था वो आप क्लिक करके आप इन पॉइंट्स को अच्छे से समझ सकते हो। और इस वीडियो में इतना ही है। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब आप ज़रूर कर सकते हो। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching me.